नमसकार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरिष दोस्त पस्तितों आप सभी की सिवा में बहुत ही महतों पूर्ण जानकारी को लेकर करके जहां जायफल जोड़ों के दर्द, बदन दर्द और हात पैरों के दर्द के लिए किसी वर्दान से कम नहीं है जहां आईए जानते हैं इसके प्रयोगों के बारे में चून लगभग आधा ग्राम से एक ग्राम तेल एक से तीन बूंद जैफल का पेंड काफी बड़ा होता है इसकी असी जातियां मानी जाती है भारत एवं माल द्वीप में कुल 30 जातियां पाई जाती है जैफल मूल रूप से एशिया महा द्वीप के पुरो में इस्थित मालका द्वीप का पेंड है जैफल के पेंड दो तरह के होते हैं नर और मादा मादा जाती के जैफल के फूल छोटी-छोटी मंजरियों पर आते हैं और पत्ते भाले के जैसे चोड़े होते हैं नर्जाति के जायफल के पत्ते बड़े होते हैं और उनको अंग्रेजी में मिरिष्टिका मैक्रोफिला कहते हैं इन पत्तों को मसलने से कुछ सुगंधा आती है इन पेणों पर फूल तो होते हैं पर पुश्पकोश नहीं होता है कितनी मात्रा में लेना है जायफल को जायफल का तेल 200 मिलीलीटर दो कप पानी 5-6 जायफल अब बनानी की विध्य जान लिजे सबसे पहले जायफल को दो कप पानी में अच्छे से घिस लें फिर उसे 200 मिलीलीटर तिली के तेल में अच्छी तरह से गर्म करें थंडा होने पर कमर की मालिश करें इससे कमर दर्द से जायफल को घिस कर रात में कमर पर इसका लिप करने से भी कमर दर्द मिट जाता है एक भाग जायफल का तेल और चार भाग सरसों का तेल मिला कर जोडों के दर्द सूजन मोच पर 2-3 बार मालिश करें इससे आराम मिलेगा ध्यान रखें अधिक मात्रा में जायफल के उपयो होना सिर दर्द और बेहोशी तक उत्पन हो सकती है गर्म प्रकृति के लोगों को इसका सेवन नहीं करना चाहिए जायफल के आईए अन्य फायदों के बारे में भी जानते हैं सुबह सुबह खाली पेट आधा चमच जायफल चाटने से गैस्ट्रिक सर्दी खांसी की समस्य जान नहीं सताती है पेट में दर्द होने पर चार से पांच बुद जायफल का तेल चीनी के साथ लेने से आराम मिलता है सर में बहुत तेज दर्द हो रहा हो तो बस जायफल को पानी में घीस करके लगा लें आपको रहत मिल जाएगी सर्दी के मौसम के दुश प्रभाओं स बचने के लिए जाइफल को थोड़ा सा खुरचिये चुटकी भर कतरन को मुह में रख कर चूसते रहिए यह काम आप पूरे जाड़े भर एक या दो दिन के अंतराल पर करते रहिए यह शरीर की स्वभाविक गर्मी के रक्षा करता है इसलिए ठंड के मौसम में इसे जरूर प्रयोग करना चाहिए आपको आपको किनी कानों से भूख न लग रही हो तो चुटकी भर जाइफल की कतरन चूसिये इससे पाचक रसो की रिद्धी होगी और भूख बढ़ेगी भोजन भी अच्छे तरीके से पचेगा दस्त आ रहे हो या पिट दर्द कर रहा हो तो कर लिजे एक हिस्सा मरीज को चूस कर खाने को कह दिजिए सुबह शाम एक एक हिस्सा खिला ये आपको लाब मिलेगा फालीज का प्रकोप जिन अंगों पर हो उन अंगों पर जायफल को पानी में घिसकर रोज लेप करना चाहिए 2 महीने तक ऐसा करने से अंगों में जान आ पीस कर बिवायों में भर दिजिए 12-15 दिन में ही पैर भर जाएंगे जाइफल के चुन को शहद के साथ खाने से हरदा मजबूत होता है पीट भी ठीक रहता है अगर कान के पीछे कुछ ऐसी गांट बन गई है जो छूने पर दर्द करती है तो जाइफल को पीस कर वहां पर ल पानी में मिलाकर पीने से नश्ट हो जाती है इसे थोड़ा सा घीस कर काजल की तरह आंख में लगाने से आंखों की जोती बढ़ जाती है और आंख की खुजली और धुंदलापन खत्म हो जाता है यह शक्ति भी बढ़ाता है जाइफल आवाज में सम्मोहन भी पैदा करता ह जाइफल और काली मेर्च और लाल चंदन को बराबर मातरा में लेकर के पीस करके चहरे पर लगाने से चहरे की चमक बढ़ जाती है मुहां से खत्म होते हैं किसी को अगर बार-बार पेशाप जाना पड़ता है तो उसे जाइफल और सफेद मुसली दो-दो गराम की मातरा मे मिला करके पानी से निगलवा दिजिए दिन में एक बार खाली पिट दस दिन तक लगातार लिजिए आपको लाव नजर आने लगेगा बच्चों को सरदी जुकाम हो जाए तो जाय फल का चोन और सोंट का चोन बराबर मात्रा में लिजिए फिर तीन चुटकी इस मिश्रन को गाय के घी में मिलाकर बच्चे को सुबह शाम चटाइए चेहरे पर या फिर तवचा पर पड़ी जायों को हटाने के लिए आपको जाय फल को पानी के साथ पत्थर पर घिसना चाहिए घिसने के बाद इसका लेप बना लें और इस लेप का जायों की जगह पर इस्तेमाल कर आपको जल्द ही जुर्यों से निजात मिलेगी आँखों के नीचे काले घेरे हटाने के लिए रात को सोते समय रोजाना जाय फल का लेप लगाएं और सुखने पर इसे धोलें कुछ समय बाद काले घेरे हट जाएंगे अपने आप अगर आपको अनिद्रा की समस्या है अनि रोजाना जाय फल का लेप अपनी त्वचा पर लगाना होगा इससे अनिद्रा की शिकायत भी दूर होगी और त्वचा भी तरोता जा रहेगी कई बार त्वचा पर कुछ चोट के निशान रह जाते हैं तो कई बार त्वचा पर नील और इसी तरह के घाव पर जाते हैं ज चुस्ति फुर्ति भी बनी रहेगी। जैफल के लेप के बजाए जैफल के तेल का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। दांत में दर्द हुने पर जैफल का तेल रुई पर लगाकर के दर्द वाले दांत या दाढ़ पर रखें। दर्द तुरंत ठीक हो जाएगा। अगर दांत में किड़े लगे हैं तो वे भी मर जाएंगे पेट में दर्द हो तो जाइफल के तेल की दो से तीन बुंदे एक बताशे में टपकाएं और खालें जल्दी ही आपको आराम आ जाएगा जाइफल को पानी में पका कर उस पानी से गरारे करें मूँ के छाले ठीक होंगे गले की सूजन भी जाती रहेगी जाइफल को कच्चे दोध में घीस कर चेहरे पर सुबख और रात में लगाएं मुहां से ठीक हो जाएंगे और चेहरे पर निखार आने लगेगा एक चुटकी जायफल पाउडर दूद में मिला कर लेने से सर्दी का असर ठीक हो जाता है इसे सर्दी में प्रयोग करने से सर्दी नहीं लगती है सरसों का तेल और जैफल का तेल चार अनुपात एक की मातरा में मिला कर रख लें इस तेल से दिन में 3-4 बार शरीर की मालिश करें जोडों का दर्द, सूजन, मौच, इत्यादी से राहत मिल जाएगी इसकी मालिश से शरीर में कर्मी आती है, चुस्ती फूर्ती आती है और पसीने के रूप में सारे विकार शरीर से बाहर निकल जाते हैं जाएफल, सोंठ और जीरे को पीस कर चून बना लें इस चून को भोजन करने से पहले पानी के साथ लें गैस और आफरा की परिशानी नहीं होगी दस जाएफल लेकर देशी घी में अच्छी तरह सेख लें उसे पीस कर चान लें अब इसमें दो कप गेहूं का आटा मिला कर घी में फिर सेखें इसमें शक्कर मिला कर रख लें रोजाना सुबह खाली पेट इस मिश्रण को एक चमच खाएं बवासिर से छोटकारा मिल जाएगा निम्बू के रस में जाएफल घीस कर सुबह शाम भोजन के बाद सेवन करने से गैस और कबज की शिकायत दूर हो जाती है शिशु का दूद छोड़ा कर उपर का दूद पिलाने पर यदि दूद पच्ता न हो तो दूद में आधा पानी मिला कर इसमें एक जाएफल डाल कर उबाल लें इस दूद को थोड़ा ठंडा करके कुनकुना गर्म चमच कटोरी से शिशु को पिलाएं यह दूद शिशु को हजम हो जाएगा जहां दोस्तों तो देखा आप सभी ने कि जाएफल आप सभी के लिए कितना फायदे मन साबित हो सकता है अगर आपने इसका सही धंग से इस्तेमाल कर लिया तो अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहधी महतोपून जानकारी को ले करके लेकिन इससे पहले यह जान लीजिए कि जाएफल का अत्यधिक मात्रा में कभी भी सेवन ना करें नहीं तो आप को फायदे की जगह नुकसान होगा तो अगले एपिसोड में मिलते हैं आप सभी से एक और बेहधी महतोपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धानिवाद नमस्कार दोस्तों